साथियों, जो तस्वीर मेरे पीछे अभी आप देख रहे हो, ये और कोई नहीं, भारतीय सेना का एक जवान है जिसका नाम है अनूप यादव। बिहार के ये रहने वाले हैं और सरकार के, मतलब वर्तमान सरकार मोदी सरकार के मुंह पे क्या जबरदस्त तमाचा मारा है। सच में इतना जबरदस्त तमाचा मारा है कि इस समय चारों तरफ इस व्यक्ति की जो है जय जयकार और वाहवाही हो रही है। और इसके बावजूद भी मैं फिर बता दूं, यदि इसके बावजूद भी मोदी सरकार नहीं जागती है तो धिक्कार है ऐसी सरकार पे जो इतना होने के बावजूद भी कि एक युवा के हाथ से थप्पड़ खाने के बाद भी उसकी आंख नहीं खुलती है, तो और ऐसी सरकार को निरंकुश बेशरम नहीं कहोगे तो क्या कहोगे? ऐसी सरकार को तानाशाह सरकार कहा जाता है। बता दो, इनका नाम अनूप यादव और ये बिहार के रहने वाले हैं। इनकी फौज के अंदर भर्ती हो गई थी, भारतीय सेना में चयन हो गया था अग्निपथ योजना के तहत और छोड़ दी नौकरी, लात मार दी, बोल दिया मुझे नहीं करना अग्निपथ योजना के तहत, मुझे केवल चार साल के लिए अपनी देश की सेवा के लिए मैं नहीं जाऊंगा। पूरा वाक्य बताता हूं आपको क्या हुआ है। अब देखो, अग्निपथ योजना के लागू होने के बाद पहली भर्ती तेईस वर्षीय अनूप यादव नियुक्ति पत्र पा गए थे, लेकिन परिजनों की हिदायत पर उन्होंने इसे ठंडे बस्ते में डाल दिया और सेना की नौकरी पर कभी नहीं गई। सेना ने, सेना में जाना मेरा और मेरे माता-पिता का सपना था, इसलिए सातवीं कक्षा से ही सेना की तैयारी शुरू कर दी थी। लेकिन जब अग्निपथ तहत के, अग्निपथ के तहत नौकरी लगी, पिता ने कहा कि छह साल की तैयारी के बाद चार साल की नौकरी का कोई अर्थ नहीं। अनूप ने कहा, स्नातक कर रहे अनूप बिहार और झारखंड पुलिस में दरोगा एसआई भर्ती की तैयारी कर रहे हैं और अपने भविष्य को लेकर आशंकित हैं। अगर अग्निपथ योजना नहीं आई होती, मैं सेना में सेवा दे रहा होता, क्योंकि मैं दौड़ने में बहुत अच्छा था। साल दो हज़ार बाईस वाली बहाली के लिए हुई दौड़ में दो सौ बीस बच्चों में पांचवें स्थान पर था मैं। मेरी जिंदगी बदल चुकी है, लेकिन अग्निपथ ने मेरा भविष्य अनिश्चित कर दिया। ये कहते हैं अनूप यादव। आगे देखो, उनके प्रशिक्षण रहे मोनू रंजर ने the wire से कहा, the wire ये चैनल है, अनूप इकलौता अभ्यर्थी नहीं है जिसने अग्निपथ योजना के चलते आर्मी की नौकरी छोड़ दी। ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं।
जो नियुक्ति पत्र लेकर भी अग्निवीर बनने नहीं गए और अब कहीं और नौकरी के लिए तैयारी कर रहे हैं। इससे बड़ा, इससे गंदा और इससे जबरदस्त तमाचा और क्या होगा सरकार के मुंह के ऊपर, जिन्होंने, जिनके, जिन्होंने बच्चों ने पूरी तैयारी करी, सपने देखे, सेना में जाकर के सेवा देने की पूरी मतलब मंशा ठान ली, तैयारी कर ली, सब कुछ कर लिया, नियुक्ति पत्र हाथ में आ गया और उसके बावजूद भी लात मार दी। लेकिन उसके बावजूद भी अंधी बैरी गूंगी लंगड़ी सरकार को समझ नहीं आता कि कौन सा राज छुपा हुआ है इस अग्निपथ योजना के तहत जिसको बदलना नहीं चाह रहे। केवल हाँ भाई, अग्निपथ में अगर भर्ती करेंगे, ये तो सच्चाई है कि इन लड़कों को, बच्चों को पेंशन देनी पड़ जाएगी, है ना। अगर कंटिन्यू भर्ती कर देंगे तो पेंशन देनी पड़ जाएगी। लेकिन मोदी जी ये देखो ना, अगर एक दिन के लिए आपका कोई विधायक बनता है, एक दिन के लिए कोई सांसद बनता है जो कि देश की सेवा नहीं करता, उसको आप पेंशन देते हो, लेकिन हमारे सेना के जवान को पेंशन देने में पीछे हटते हो। बड़ी शर्म की बात है सच में। उम्मीद करूंगा यदि हो सकता है तो इस अग्निपथ योजना को तत्काल प्रभाव से या तो बंद कर दो या सुधार कर दो। और आप लोगों से भी निवेदन करूंगा, मेरी मेहनत को जाया मत जाने देना साथियों। इस वीडियो को इतना शेयर करना, इतना शेयर करना कि पूरे सोशल मीडिया के ऊपर तहलका मच जाना चाहिए कि वाकई कोई है हमारे देश का वो जवान, देश का वो युवा जिसने नियुक्ति पत्र पाने के बावजूद भी सरकार के मुंह पर तमाचा मारा है और उनको उनकी औकात दिखा दी है कि आपकी अग्निपथ योजना की क्या औकात है। धन्यवाद।